तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग शुरू करने वाले हैं क्लास टेंथ का क्षेत्रमिति के सभी जितने भी फॉर्मूले हैं उन सभी को रिवाइज करेंगे, ठीक है। तो अगर आपको भी याद नहीं है तो नोट करते चलिएगा, ठीक है। और इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, मेंसुरेशन, क्षेत्रमिति। तो चलिए देखिए, सबसे पहले आपका यहाँ पे त्रिज्यखंड के बारे में आएगा, ठीक है, और वृत्तखंड के बारे में, दूसरा पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन, और तीसरा शंकु के बारे में यानी कि कोण के बारे में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्षेत्रमिति, पहला है हमारा क्षेत्रमिति के अंतर्गत वन नंबर में त्रिज्यखंड और वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ठीक है। तो पहला है आर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त का परिमाप। परिमाप कितना होता है? आर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त का परिमाप, अर्धवृत्त, वृत्त नहीं, वृत्त का परिमाप तो टू पाई आर होगा, लेकिन पूछा है अर्धवृत्त का परिमाप pi r plus two r, ठीक है। फिर है आर त्रिज्या वाले, यहाँ पे कोई भी त्रिज्या आप मान सकते हैं, त्रिज्या वाले वृत्त का परिमाप तो टू पाई आर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे आर त्रिज्या वाले वृत्त के चतुर्थांश का परिमाप क्या होगा, तो एक बट्टा दो into pi r plus two r, ठीक है। आगे देख लेते हैं डी नंबर। तो यहाँ पे सबको आपको लिख के सुबह और शाम याद करना होगा, तब जाके याद होगा, और फिर जाके आपको प्रैक्टिस करना होगा, तब जाके आप मैथ को कंटिन्यू कर पाएंगे, ठीक है। तो सबको नोट करते चलिएगा। आर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त का क्षेत्रफल तो one by two pi r square होता है। अर्धवृत्त बोला है, ठीक है, याद रखिएगा, सर्कल नहीं है, अर्धवृत्त है। अगला है हमारा आर त्रिज्या वाले वृत्त का क्षेत्रफल तो पाई आर स्क्वायर, और अर्धवृत्त का क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर के नीचे में आपको दो से भाग दे देना है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, एफ नंबर हमारा है आर त्रिज्या वाले वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल, तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल one by four pi r square, ठीक है। देखिए उसमें बस केवल और केवल वृत्त का जो क्षेत्रफल है उसको चार से भाग दे देते हैं तो चतुर्थांश का आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल थीटा तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर होता है। नेक्स्ट है हमारा चाप की लंबाई, तो चाप की लंबाई होती है थीटा बाय एक सौ अस्सी डिग्री इंटू पाई आर, ठीक है। और पाई का वैल्यू आपको मालूम है बाईस बट्टा सात, सबको मालूम है, सबको मालूम है ना। नेक्स्ट है हमारा त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल, तो देखिए यहाँ पे ये एक त्रिभुज ए ओ बी बना हुआ है, समझ लीजिए इसी को ए ओ बी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमारा त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल क्या होगा, one by two One by two R square sine theta, ठीक है, इंटू है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, तो बराबर होता है त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल, ठीक है। लघु वृत्तखंड, जैसे ये आपका यहाँ पे लघु वृत्तखंड है ये वाला, तो वृत्त का क्षेत्रफल माइनस ये वाला त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो ये जो यहाँ पे कलर किया हुआ है, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक जो छोटा सा कलर किया गया है वो आपका आ जाएगा, ठीक है, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल माइनस ए ओ बी का क्षेत्रफल, समझे। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे कि दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर वृत्त का क्षेत्रफल माइनस लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ठीक है। ये यहीं पे, ये दोनों चीज़ें यहीं से आपको समझ लेनी है। नेक्स्ट है आपको, तो यहाँ पे हमारा हो जाता है दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का formula क्या है, तो उसका formula है आपका डायरेक्टली 360 माइनस 360 डिग्री माइनस थीटा बट्टे 360 इंटू पाई आर स्क्वायर. अब हमारा आता है पृष्ठ क्षेत्रफल एवं आयतन के बारे में, ठीक है। तो देखिए पृष्ठ क्षेत्रफल एवं आयतन में पहला है घन का पार्श्व पृष्ठ क्षेत्रफल, ठीक है। घन का पार्श्व पृष्ठ क्षेत्रफल मतलब कि वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल फोर ए स्क्वायर, घन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है। ए आपका भुजा है यानी कि साइड। नेक्स्ट है घन का आयतन, तो घन का आयतन होता है ए क्यूब। क्या होता है, A cube, A into A into A, तीन बार, भुजा गुने भुजा गुने भुजा। घन का विकर्ण क्या होता है, तो घन का विकर्ण होता है, जैसे घन आप लोग को बनाने जानते हैं, ठीक है, सिंपली आपका ये घन बन गया इस टाइप से, लड्डू का गोटी, ठीक है, क्यूब। और एक होता है घनाभ, तो ये माचिस के डिब्बे के समान होता है, थोड़ा सा चौड़ा होता है, ठीक है। ये भी घन के ही समान बन गया, थोड़ा सा इसको हमको लंबा करना चाहिए था, तो आप लोग सब पढ़े होंगे। चलिए हम लोग क्वेश्चन कर लेते हैं जल्दी से। तो घन का विकर्ण, घन का विकर्ण होता है ए यानी कि भुजा रूट तीन, जहाँ ए क्या है, घन की भुजा है, सिंपल है, बस जितना भुजा होगा उसको रूट तीन से इंटू कर दीजिएगा, आपका घन का विकर्ण आ जाएगा। घनाभ का पार्श्व पृष्ठ क्षेत्रफल, तो घनाभ का पार्श्व पृष्ठ क्षेत्रफल होता है two into L plus B into H, ठीक है, दो गुने लंबाई और चौड़ाई इंटू एच यानी कि हाइट। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, तो दो गुने लंबाई और चौड़ाई two into L plus B into B plus H into H plus L, ठीक है। आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे घनाभ का आयतन, तो एल बी एच तीनों को गुना कर देना है, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई को, तो इसका आयतन आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारा घनाभ का विकर्ण। घनाभ का विकर्ण होता है मतलब कि आपको तीनों लंबाई चौड़ाई ऊंचाई को, ठीक है, एल बी एच तीनों को क्या करना है, तो ऐड करके इसको अंडर रूट कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, तो बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच, ठीक है।
आगे देख लेते हैं, तो बेलन आप लोग को जानते बनाने सिलेंडर, ठीक है, ये सबको जानते ही होंगे। आगे देख लेते हैं, तो हमारा क्या है, बेलन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल two pi R into H plus R. Next है हमारा बेलन के आधार का क्षेत्रफल, तो पाई आर स्क्वायर यानी कि वृत्त का क्षेत्रफल ही होता है बेलन का क्षेत्रफल, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा बेलन का आयतन, तो पाई आर स्क्वायर एच होता है बेलन का आयतन। आगे देख लेते हैं, तो क्वेश्चन है शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, तो पाई आर एल होता है शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, और एल फाइंड का आउट करने के लिए अंडर रूट, अरे यार चूहा है, H square plus R square, ठीक है। यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय को फॉलो किया गया है। आगे देख लेते हैं, तो शंकु का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होता है, तो pi R into L plus R शंकु का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, शंकु कोण, ठीक है, ये इस टाइप से जो होता है आपका बर्थडे पार्टी में जो पहनते हैं आप लोग, टोपी, कैप, हैट, जो बोलना है बोल लीजिए। शंकु का आयतन एक बट्टा तीन को गुना कर देना है पाई आर स्क्वायर एच से, ठीक है, यानी जो बेलन का आयतन है अगर उसको तीन से भाग दिया जाए तो शंकु का आयतन निकल जाता है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, क्वेश्चन है हमारा गोला का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, तो गोला का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट है गोला का आयतन चार बट्टा तीन पाई आर क्यूब। अगला है हमारा अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, तो अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल तो थ्री पाई आर स्क्वायर. देखिए वृत्त का जो क्षेत्रफल है यहाँ पे पाई आर स्क्वायर, ठीक है, एरिया ऑफ सर्कल, यह सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद है तो सब आपका इजीली याद हो जाएगा, और नहीं है तो याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगला है अर्धगोले का आयतन, तो दो बट्टा तीन पाई आर क्यूब। अब अंतिम बचता है हमारा शंकु, ठीक है, का छिन्नक, शंकु का छिन्नक, तो इसमें थोड़ा सा दिक्कत होता है, लेकिन क्वेश्चन भी इससे बहुत कम आते हैं, एक को आता है तो आता है छः या पाँच मार्क्स का, और एगो ऑब्जेक्टिव रेयरली आता है, नहीं भी आता है। तो शंकु का आयतन, सॉरी छिन्नक का आयतन क्या होता है, एक बट्टा तीन pi H into R one plus R two plus R one plus R two, ठीक है, मतलब हम लोग बोल सकते हैं R one plus R two या R two plus R one, ठीक है, या दोनों को जैसा आपको लिखने का मन करे लिख सकते हैं। फिर है वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, छिन्नक का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, तो pi into R one plus R two into L, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे संपूर्ण, और एल यहाँ के तिर्यक ऊंचाई होती है, तिर्यक ऊंचाई, ये जो हाइट है यहाँ पे ये वाला एल हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, तो संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल होता है pi into R one plus R two into L plus pi R square, ठीक है, plus pi R two square.
जहाँ एल क्या है आपका, तो एल है under root H square plus R one minus R two, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफली आता है क्लास टेंथ के लिए। बाकी ये हो गए हैं सभी इंपॉर्टेंट आपके, सभी को नोट कर लीजिएगा। सुबह शाम दो तीन तीन दिन तक रिवाइज कीजिए, आपको याद हो जाएगा। और बाकी फिर प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you, bye. इसका PDF का आपको अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। Thank you.